नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, साल 2024 में 1 जनवरी से लेकर के 31 दिसंबर तक लगने वाले हैं पाँच ग्रहण। तो आखिर कौन-कौन से ग्रहण लगेंगे, ग्रहण का सही समय क्या होगा, सूतक काल कब से शुरू होकर कब तक चलेगा, यह ग्रहण कौन-कौन से देशों में दिखाई देगा, इसी के साथ हम लोग यह भी जानेंगे कौन सा ऐसा वह ग्रहण होने वाला है जो कि साल 2024 में होली के अवसर पर लगने जा रहा है। इन सभी के बारे में हम विस्तार से बात करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को भी लाइक कर दें। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले एक बार कमेंट में ओम नमः शिवाय अवश्य लिखें। दोस्तों, साल 2023 समाप्त हो चुका है और अब साल 2024 शुरू होने ही वाला है। ऐसे में आपको बता दें, 2024 ग्रहण के मामले में बहुत ही ज़्यादा खास होने जा रहा है। इस साल कुल पाँच ग्रहण लगने वाले हैं, जहां आप सभी को याद होगा 2023 में चार ग्रहण लगे थे, 2022 में भी चार ही ग्रहण लगे थे, लेकिन अब 2024 में कुल पाँच ग्रहण लगने वाले हैं, जिसमें से तीन chandra grahan और दो surya grahan होने जा रहा है। दोस्तों, chandra grahan उस स्थिति को कहा जाता है जब सूर्य और चंद्रमा के बीच धरती आ जाती है। ऐसे में सूर्य का प्रकाश चंद्रमा तक नहीं पहुंच पाता है। दोस्तों, यह स्थिति हमेशा ही पूर्णिमा तिथि पर बनती है, जबकि surya grahan उस स्थिति को कहा जाता है जब सूर्य और धरती के बीच चंद्रमा आ जाती है। ऐसे में सूर्य का प्रकाश धरती तक नहीं पहुंच पाता और धरती से सूर्य का कुछ हिस्सा या फिर पूरा सूर्य काला दिखाई देता है। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्रियों के अनुसार surya grahan और chandra grahan बहुत ही ज़्यादा अशुभ घटना मानी जाती है। माना जाता है surya grahan और chandra grahan के दौरान किसी भी प्रकार के शुभ कामों को नहीं करना चाहिए। ऐसे में अगर आप भी 2024 में कोई शुभ काम करने के बारे में सोच रहे हैं तो आपको 2024 में लगने वाले सभी ग्रहण के डेट और टाइम के बारे में पता होना चाहिए, ताकि आप इन डेट पर उन कामों को ना करें। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं 2024 में ग्रहण kab kab लगेंगे, इसका सही समय क्या होगा। दोस्तों, 2024 का पहला ग्रहण 25 मार्च 2024 को लगेगा। यह एक chandra grahan होगा। आपको बता दें, फागुन मास के पूर्णिमा तिथि पर लगने वाला यह ग्रहण बहुत ही ज़्यादा खास होने जा रहा है, क्योंकि इस दिन होली त्योहार मनाई जाने वाली है, यानी कि 2024 में होली के दिन chandra grahan लगने वाला है।
फागुन मास के पूर्णिमा तिथि को हर साल होली मनाई जाती है। ऐसे में क्या इस बार 25 मार्च 2024 को हम लोग होली मना पाएंगे? तो आप सभी को बता दें कि यह ग्रहण जो है ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका, अमेरिका और नॉर्थ ईस्ट एशिया में लगने जा रहा है। यह ग्रहण भारत में नहीं दिखाई देगा। ऐसे में भारत में यह ग्रहण मान्य नहीं होगा। ऐसे में हम लोग भारत में होली मना पाएंगे। लेकिन भारत के जो नागरिक ऑस्ट्रेलिया में रहते हैं या फिर अफ्रीका, अमेरिका में रहते हैं, वो इस बार होली नहीं मना पाएंगे। दोस्तों, इस ग्रहण का समय सुबह के दस बजकर तेईस मिनट से लेकर के शाम तीन बजकर दो मिनट तक है। वहीं पर इस साल जो अगला ग्रहण लगेगा वह 8 अप्रैल 2024 को लगेगा और यह एक सूर्य ग्रहण होगा। ग्रहण की शुरुआत रात के नौ बजकर बारह मिनट पर होगी और ग्रहण समाप्त रात के दो बजकर बाईस मिनट पर होगा। यह ग्रहण यूरोप, नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका में दिखाई देगा। दोस्तों, इस साल जो अगला ग्रहण लगने वाला है वह 18 सितंबर 2024 को लगेगा और यह एक chandra grahan होगा। दोस्तों, यह ग्रहण सुबह के छह बजकर ग्यारह मिनट से शुरू होकर के सुबह दस बजकर सत्रह मिनट तक चलेगा। ग्रहण यूरोप, अफ्रीका, अमेरिका, पैसिफिक और अटलांटिक में दिखाई देगा। दोस्तों, इसके बाद अगला ग्रहण 2 अक्टूबर यानी कि गांधी जयंती के दिन लगने वाला है। यह ग्रहण surya grahan होगा। ग्रहण रात के नौ बजकर बारह मिनट से शुरू होगा और तीन बजकर सत्रह मिनट पर खत्म होगा। यह ग्रहण अमेरिका, अटलांटिक और आर्कटिक में दिखाई देगा। यह ग्रहण भारत में नहीं दिखाई देगा। दोस्तों, इसके बाद अगला ग्रहण 17 अक्टूबर 2024 को लगेगा। यह एक chandra grahan होगा। दोस्तों, इस ग्रहण के बारे में अभी तक बहुत ज़्यादा जानकारी उपलब्ध नहीं है। हालांकि आपको बता दें कि यह ग्रहण भारत में नहीं दिखाई देगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा।